दोस्तों मैं समीर आपका बहुत बहुत वेलकम करता हूं अपने चैनल sam tech में। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आपके पास कोई वेटिंग टिकट है तो वो डायरेक्टली कंफर्म होगा या फिर आरएसी में जाएगा, ये आप कैसे पता कर सकते हैं, आपको मैं बिल्कुल आसान भाषा में समझाने वाला हूं। और दोस्तों यूट्यूब पे ये सबसे अभी पहला वीडियो है, आपको इससे पहले कोई भी वीडियो यूट्यूब पे नहीं मिलेगा जिसमें बताया गया है कि वेटिंग टिकट कब आरएसी होता है और कब कंफर्म होता है। दोस्तों ये हो सकता है कि इस वीडियो को देखने के बाद आगे लोग वीडियो बना दें, बट फिलहाल अभी यूट्यूब पे ये पहला वीडियो अपलोड हो रहा है जिसमें मैंने ये बताया है कि कब आपका जो वेटिंग टिकट है वो डायरेक्टली कंफर्म होता है और कब आरएसी होता है। तो दोस्तों बिना किसी देरी के चलिए इस इन्फॉर्मेटिव वीडियो को शुरू कर लेते हैं। वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा। दोस्तों आपका जो वेटिंग टिकट है ये कंफर्म होगा या फिर आरएसी, इसको समझने के लिए आपको थोड़ा सा पहले रिवर्स ऑर्डर में समझना पड़ेगा कि आखिर आपको आरएसी टिकट कब मिलता है। तो दोस्तों सबसे पहले आप ये समझ लीजिए कि आपकी कोच में पहले कुछ कंफर्म सीटें होती हैं, यानी कि बिल्कुल फ्री सीटें होती हैं। जब वो बुक हो जाती हैं तो वहाँ पे आपको आरएसी वाला टिकट दिया जाता है। दोस्तों आरएसी के लिए कुछ सीटें रेलवे रिजर्व करके रखता है अपने पास, और जब आरएसी की भी सीटें फुल हो जाती हैं तब आपको वहाँ पे वेटिंग का टिकट दे दिया जाता है। तो दोस्तों तीन मोड हो गए यहाँ पे। पहला हो गया आपकी कंफर्म सीटें, जो कि सीटें अवेलेबल आपकी शो करता है। सेकेंड नंबर पे आपका हो गया यहाँ पे आरएसी वाली कुछ सीटें जिनको रेलवे रिजर्व रखता है, जैसे कि स्लीपर के क्लास के लिए रेलवे सात या आठ सीटों को मिनिमम रिजर्व रखता है। सेकेंड एसी के लिए भी तीन या चार सीटें होती हैं और थर्ड एसी के लिए भी कुछ ऐसा ही होता है। ये सीटें हमेशा चेंज होती रहती हैं, लेकिन मिनिमम तीन से चार सीटें जरूर होती हैं। और दोस्तों ये आरएसी वाली सीटें जब फुल हो जाती हैं तो वहाँ पर आपको रेलवे क्या करता है, वेटिंग वाली कंडीशन में उठा के रख देता है। तो दोस्तों ये तो हो गया सिनेरियो को कब आपका टिकट कंफर्म है, कब आरएसी में है और कब वेटिंग में जाएगा। तो दोस्तों यहीं पे आती है बिल्कुल ध्यान से समझने वाली बात। दोस्तों अगर आपका जो वेटिंग का नंबर है ये बहुत ही ज़्यादा है, यानी कि जो आपका वेटिंग का नंबर है ये 110, 112, 115 ऐसा कुछ है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा है, तो एक तो आपके वैसे ही बिल्कुल टिकट कंफर्म होने के चांसेस नहीं है, क्योंकि इतनी ज़्यादा वेटिंग जल्दी क्लियर नहीं होती। अगर आपकी टिकट एक से लेकर दो दिन के अंदर की है तो एक से दस, एक सौ बारह की वेटिंग तो कभी कंफर्म होगी ही नहीं। लेकिन इन केस अगर हम लोग मान लेते हैं कि अगर आपकी जो एक सौ दस ग्यारह वाली वेटिंग है ये कंफर्म भी होती है, तो ये कंफर्म होकर के सीधे यहाँ कंफर्म वाली स्टेज पे नहीं आ पाएगी, ये बीच में आरएसी पे ही स्टेज पे आकर रुक जाएगी, क्योंकि दोस्तों यहाँ से इसको आने में यहाँ पे बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा और दोस्तों ये टाइमिंग आपके पास है नहीं। तो दोस्तों मान के लीजिए कि अगर आपकी टिकट का जो वेटिंग वाला नंबर है ये बहुत ही ज़्यादा है, अगर आपके पास टाइमिंग कम मिल रही है तो आपकी जो वेटिंग वाली टिकट है इसके आरएसी में आने के चांसेस बहुत ही बढ़ जाते हैं। अब दोस्तों यहीं पे आता है एक दूसरा सीन कि अगर आपका जो वेटिंग वाला ये नंबर है ये बहुत ही ज़्यादा कम है, यानी कि पाँच, छः, सात या फिर दस के आसपास है और आपकी journey with in a week है, तो दोस्तों इस कंडीशन में आपको एक चीज़ का थोड़ा सा पहले ध्यान दे लेना है, जो आपका ये वेटिंग वाला नंबर है ये पाँच, छः या दस से ही स्टार्ट होना चाहिए। कहने का मतलब ये कि आपकी जो वेटिंग है ये नहीं कि ये पचास या साठ से चली आ रही हो और दस पे आके रुकी हो तब ये रूल लागू होगा, ऐसा नहीं है। अगर आपकी वेटिंग का नंबर बहुत ही ज़्यादा है तो उस कंडीशन में आपका पहला वाला रूल अप्लाई हो जाएगा, जो कि मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में भी आपको बताया है। ये वाला रूल तभी अप्लाई होगा जब आपकी वेटिंग पाँच, छः या दस तक ही हो।
यानी कि आपकी सीटें बहुत ही ज़्यादा फुल ना हुई हो वेटिंग की, पाँच छः या सिर्फ दस तक हैं, तो दोस्तों उस कंडीशन में आपकी जो वेटिंग है वो डायरेक्टली कंफर्म हो जाती है, RAC में आके नहीं रुकती है। क्योंकि दोस्तों कंफर्म सीटों में भी कुछ कैंसिलेशन गिरता है और दोस्तों अगर आपकी वेटिंग बहुत ही कम की होती है तो वो कंफर्म सीटों में आके एडजस्ट आसानी से हो जाती है, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं आती है। लेकिन दोस्तों अगर आपकी वेटिंग बहुत ही ज़्यादा होती है, जैसे मैंने आपको वीडियो की स्टार्टिंग में भी बताया है, तो दोस्तों वहाँ पे अगर वेटिंग बहुत ही ज़्यादा होगी तो पहले तो वो कंफर्म ही नहीं होगी। इनकेस अगर कंफर्म होने भी आती है तो वहाँ पे आपको उठा के RAC में पटक दिया जाता है। अगर आपको मैं एकदम बिल्कुल सिंपल भाषा में बताऊँ तो अगर आपको यहाँ से कूद करके आना है, अगर आपका नंबर बहुत ही ज़्यादा यानी कि आप बहुत ही दूर अगर होंगे तो कूदते कूदते आके आप RAC पे रुक जाएंगे। अगर आपका नंबर बहुत ही कम होगा यानी कि आप यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा करीब होंगे तो यहाँ से आप जब छलांग लगाएंगे तो RAC में गिरने के चांसेस बहुत कम होंगे, आप डायरेक्टली आके कंफर्म हो जाएंगे। दोस्तों उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में आपको मैं समझा पाया कि आपका जो वेटिंग टिकट है वो कब कंफर्म होता है, कब RAC की कंडीशन में जाता है। दोस्तों अगर आपके माइंड में अब भी कोई डाउट रह गया हो तो आप बेझिझक मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसका हंड्रेड परसेंट आपको रिप्लाई कर दूंगा। एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे रहेगी कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आपके सब्सक्राइब से भी मैं काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट होता हूँ। दोस्तों मिलते हैं अगली इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, टेक केयर।